बहुत प्यार परिशा स्रीकाल दोस्तों मैं है रिशी गुलाटी ते आज दे एपिसोड विच अपां गालबात करन जा रहे हां हिपनोसिस दे बारे हिपनोसिस की है बहुत ही महत्व पुरन स्वाल है हिपनोसिस इनसानी मन दे कुदर्ती ते अनन्द दायक अवस्था है जदों के इनसानी मन पूरी तरह शांती ते अराम दे अवस्था विचा जान्द है यहे एक जेही मांसिक अवस्था है जिसनो के असी अपने कमा कारां विच विचरद्य होया दिन विच कई वारी महसूस कर सकदे हान Hypnosis तुराओं इंसान सुतवी हो सकदा है ते जागदा भी उसली अखां खुलियां आद खुलियां जब बंद हो सकदे हान किसे वे इंसान नूँ अपा बैठे होए, लेटे होए, जा इवन खड़े होए नूँ भी हिपनोटाइस कार सकते हाँ जे कर मैं समोहन दियाँ पाव हिपनोसेस्तियाँ एक्जेम्पल्स दियाँ ता गड़ी चलाओ दियाँ होयाँ भी अपा कई वारी हिपनोसेस्तियाँ वस्था वेचे चले जान दे हाँ कई वारी अपा सोच दे हाँ कि हुने ता मैं फलाने चौक जा फलानी रोड़ते सी एननी जल्दी में एथे भी पहुँच गया, पता ही नहीं लगया ता जेकर जेही स्थिती पैदा होवे ता समझ लेना चाहिदा है कि अपा हिपनोसेस्तियाँ की अवस्था वेचे चले गए सी हालांके एस अवस्था वेचे इनसान गड़ी बिलकुल ठीक चला रहा होंदा है और उसनु सब जरूरी कमा बारे पता हुँदा है कि अशने किना सफर किनी जल्दी थ협 कर लेख दुजी उदा अरंदे तो औरते जेकर में एक हां कि तुसी सबने महसूस किता हुएगा जदों तुसी कोई फिलम जा टीवी सीरियल वेखते हो जैसे वच के तो अड़ा पूरा इंटरस्ट हुंदा है जो तो हड़े वास्ते मुन रंजक हुंदा है ता कई बारी तो हड़े पाव नवां हीरो जा हिरोईन दुआ चो जिड़ा पसंद हुंदा है ओस दे नाल जोड़ जान दिया हन जेकर ओस पातर नू दुख हुंदा है ता सानुवी दुख महसूस हुंदा है जे कर ओस पातर नों खुशी हुंदी है ता सानुवी अंदरूनी खुशी रहसास हुंदा है जे कर ओस पातर नाल कोई तक्का करदा है कोटमार करदा है ता सानुवी गुसा हुंदा है कई बारी कई लेडिज फिलम जा सीरियल वेख देयां रोण लग पेंदी हान कई वारी जदों असी वेख दे हां के कोई हीरो गुंड्यानों कोट रहा है तब असी वी जिह एक्शन करना की पेन दे हां होर मार, होर मार, कोट दे, मार दे वगरा वगरा जेही अवस्थानों हलके समोहन दी अवस्था विछ पहुच गए समझ लना चाहिदा है कई वारी असी के से दोस्तानाल गली बाती लगे पए हुन्दे हां ते सानू पता जी नी चलदा के कदो कंट्यां बदी दा टाइम निकल गया गला कर दे कर दे जा कई वारी छोटे बच्चे अपने दोस्तानाल गली लगे पए हुन्दे हां जा खेढ दे पए हूंदे हन ते मा उननों वजा ँवारदी है कि बच्चे उखाना खालवो बच्चे मा दी गालनों अन सुन्याइ करदे हन ते एख अलसपष्ट करने जरूरी है कि असल दे विच्चे मा दी गालनों एग्नॉर नहीं करना चाँँदे ओ खलके सम्मोहंदी अवस्थाविच पहुंच गए हुंदे हन उनना दा मन इस कदर शांत हो गया हुंदा है एकागर हो गया हुंदा है कि उन्होंनों पता ही नी चलदा कि कोई उन्होंनों वज़ा मारे है इस तो इलावा जदों किसे नों खास तरीके नाल सला दिती जंदी है ओस व्यक्ति दा मन शांत होए ते ओधी कलपना शक्ति पूरी उडानते होए ता ओह व्यक्ती सहचे ही सम्मोहंदी अवस्थाविच चला जन्दा है हिपनोसिस विच इनसानी मन दिया चार अवस्थावा मनिया गया हन जिस अवस्था विच असी चेतन मांदिनाल जिद्दा के हुन असी गलवात कार रहे हां एहे साड़ी कौंशिय सवस्था है ये इसनू बीटा के हाजन्दा है हिपनोसिस दी सब तो लाइट अवस्था नू अलफा के हाजन्दा है ते उस तो अगे थीटा ते डेल्टा अवस्था मां आजन्दी हन जड़ों भी इनसान हिपनोसिस दी सब तों हलकी यवस्था पाव एलफा विच पहुंच जन्दा है ताँ उस दी किसे भी सिजेशन नो मनन दी शक्ती 200 गुना ज़्यादा हो जन्दी है For example कोई बंदा बिजनेस विच काम यब नहीं हो रहा ज़ा फेर हो गया जेकर अपा उसनु सला देए के तुम मुड़तों कोशिश करके देख तो सफल हो सकता है ताँ उस दा मन सो तरांदे तरक करेगा के मैं पहला में बहुत कोशिश कीती सी बहुत पैसा लगाया बहुत मेनत कीती केंदा पाव के उस दा मन बहुत तरांदे तरक करेगा पर जेकर असी उसनों सो मोहन दी अवस्था देवे चल जाके positive suggestions देए ता उसना मन सज्जे ही उसनों सविकार कर लगेगा अते एता असी जान देही हां के जेकर कोई भी इनसान मेनत करदा है ता ओधी मेनत नो फाल जरूर लग देहन देर सही जस्वेर सही पर जेतन अवस्था दी तरह hypnosis दी अवस्था देवेच ओस्दा मन सजानों फिल्टर नहीं कर सकता जा नहीं करता आम तोरोते कोई भी व्यक्ती इनना सारी अवस्था में देवेच चूल दा रिंदा है जदों भी किसे नो hypnosis किता जन दा है ता ओहो अलफा, बीटा, डेल्टा, जान थीटा देवेच का आरचूल दा रिंदा है कदे ओहो hypnosis दी हलकी वस्था ते कदे गेरी वस्था वेच चला जन दा है पर ओस्था जला conscious mind है ओहो पूरी तरह काम कर रहा हुंदा है ओस नों पता लग रहा हुंदा है कि ओस नों की की इसला देती जा रही है जांकी की हदायता देती है जा रही है कई वरी इंसान एहे भी कहा देंदा है कि मैंते हिपनोसिस विच गया ही नहीं क्योंकि मैंनों सब पता लगदा रहा कि तुस्थी की कहन दे सी पर चेते रहे कि हिपनोसिस दा मतलब बेहोशी जा पूरन तो औरते नीद बेलकुल नहीं है ये सवस्था दे विच इंसान पूरी तरह कॉंशिस होंदा है बहुत सारे लोग कांदे मना विच एहे स्वाल पैदा हो सकदा है कि जे कर थेरेपिस्ट जा हिपनोसिस्ट किसे वी कलाइंट नूँ हिपनोसिस दे जही गेरी अवस्था विचल जा सकदा है तां ओहो कोई पुठी सिद्धे सिजेशन विता दे सकदा है जेडी के ओस व्यक्ति लेका तक होवे तां इथे मैंस पायस्ट कर दें कि हिपनोसिस दे विच कोई वी ओस सिजेशन नूँ कलाइंट सभी कार नहीं करेगा जिसनों कि ओहो सेतन अवस्था दे विच सभी कार नहीं करेगा एसस दे पिछे लॉजिक नूँ समझे लेना बहुत जुरूरी है hypnosis देले जो लॉजिक है ओ एहे है कि जे कर तुसी hypnosis स्रिच जाना चाओंदे हो ता दुनिया दी कोई भी ताकत तो हानू hypnosis स्रिच जानतों नहीं रोख सकती ते नाल दी नाल एहे भी क्या जंदा है कि जे कर तुसी हिपनोसिस विच नहीं जाना चाओंदे ता दुनिया दी कोई भी ताकत तो हानू हिपनोसिस विच नहीं लजा सकती सो एहे बहुत ही सेफ ते बहुत ही काम्याब टेकनीक है उन्ना लोकां वास्ते जेड़े के अपने आप विच सकार्तमक बदला लेवना चोंदे हन मुखत और ते हिपनोसिस नो पतिन पागा विच वांड सकते हन पहला है क्लिनिकल हिपनोसिस जिड़ा के मेरे कम करन दावी तरीका है क्लिनिकल हिपनोसिस जा हिपनो थेरपी दे विच आपां किस से दियावी मांसिक समस्यावान दूर करन दे वास्ते उस नो हिपनोसिस से चले जाके उस दी मदद करते हैं इस दिनाल बहुत वटियाण समस्यामा दावी अंत किता जा सकता है। एतों तक के जेकर में एक हाँ के बहुत सारे लोग पूत और चुडेल और कसर्तौ पीड़त हुन दे हन। ते उन दिनाल दिनाल किता जा सकता है ता कोई अतिक अथनी नहीं है। बहुत सारे बद्यार थी जेहे हन जेड़े के पड़ाई तो डर दे हन जा पेपरां तो डर दे हन उनना दिया समस्या मादा हाल हिपनोसेस दी मदद दनाल बड़े सवखेतरी के नल किता जा सकता है बहुत किसम दे फोबियास हन दे हन कई यहनों लिफ्ट विच डर लगदा है किसनों मकडी तो डर लगदा है जांकिसे उचाई तो जा पानी तो उनना लोकां दे समस्या मादा हाल भी हिपनोसेस दनाल किता जा सकता है एस सो अलावा कई लोकां विच मौटिवेशन नहीं हन दी उनना चे हिम्मत ते होसला नहीं हन दा उनना दे विच होसला पर आ जा सकता है बहुत सारे लोग चार दोस्तां दे विच ते बहुत वधिया तरी के नल गावी लेंदे हन बहुत सोन्य गलावी कर लेंदे हन पर जेकर एही चारां दी था ते अगे 15 वी बंदे बैठे होन जा स्टेज ते खड़ा होना पैजावे ते उनना दी लगता थर थर कमबन लग पे हन दी हन अजे हैं लोग कांदे मन्दा डर हिपनोसिस दी मददना ठीक किता जा सकता है हिपनोसिस दी दूजी किसम है स्टेज हिपनोसिस जड़ा के अपा अकसर फिल्मा जा नाट कांदे विच वेख दे हां एपनोसिस दि ती वारे कुछ जान अगली वार फिर नमें के से टॉपिकना मिल दे हां सच्रियकाल झाल झाल